हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल मैं हूँ रिचा मैं आज आपको एक टैन रूउबल बताऊंगी जो बहुत ही अच्छा है मैंने सोचा कि चलिए आपके साथ शेयर कर लेती हूं बहुत ही ज़्यादा जरूरी है क्योंकि आज कर संप्रोटेक्शन लेना के बाद भी आपक कहीं भी टैनिंग हो गई है इसको सही करने के लिए हम यह पैक जरूर लगा सकते हैं अपलेगा बस दो ही चीजें में चाहिए हमें उसको बनाने में ज्यादा समय भी नहीं लगेगा और आपके हाथों पर होगी आपके बैक पर पैरों पर आपके बॉड़ी किसी पार्ट प दो चीजें में बता देती हूं कौन कौन सी है एक तो मुझे राइस फ्लोर लेना है एक चम्मच राइस फ्लोर ले लोंगी मैं एक टेमेटो जूस लोंगी इसका जूस ले लोंगी मैं टेमेटो का तेमाटर का इस तरह से अच्छा पका हूगा तो इसका जूस अच्छे से निकलाएगा इसको छानने की ज़रूत नहीं है यह बहुत ही अच्छा एक बनेगा तुम्हें इसको अच्छे से मिला लोंगी प्राइस फ्लर बहुत अच्छा होता है अमारी स्किन के लिए वाइप करता है अगर आपकी स्किन थोड़ी सी डल हो गई है हैंड की या किसी भी बॉड़ी पार्ट की तो उसको भी यह स्मूद कर देता है टाइट कर देता है और आपके हाथों में अगर गंदगी होगी वह भी आप टमाटर के जूस से सही भी हो जाएगी और टैनिंग भी से निकल जाएगी तो इस तरह से मैं यह पैक बना लूँगी और फिर इसको लेकर अपने हैंड्स पर अपलाई कर लूँगी इस तरह से और 20-25 मिनिट के लिए छोड़ दूँगी इससे 10 बहुत अच्छे से होगा आप इसको 20-25 मिनिट ऐसे ही लगा कर छोड़ दीजिए इस तरह लगा लेना है आपको कि इस तरह से लगा लीजिए कि यह लिखिए क्यूँकि हम लुग स्लीबलेस पहनते है daughters अब धर्मी आरए था तो स्लीबलेस पहन न आ encourage लिए उनको इसमय से अम लोग चेहरी को था प्रोटेक्ट अन्य लेते हैं लेकिन इसको भोला जाते हैं इसलिए इसलिए हम लोगों को यह पैक लगाना बहुत ही अच्छा होगा तो आप पेक को जरूर लगाइएगा और मुझे पताइगा कि आप की यह कितना वेनिफीशियल रहा है इसका रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा आप इसको जरूर ट् मैं आपको दिखाते हूं कि इस कैसा हो गया मेरी स्किल कितनी अच्छी हो गई है तैनिंग निकल गई है देखिए गाइस मैंने 20 मिनट बाद एंड वाश कर लिये हैं और आप खुद भी देख सकते हैं जफिन्स यह देखिए शाइन आ गई है हाद पर यह देखिए एक दम बहुत ही अच्छा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा आप इसको जरू ट्राइ करके देखिए और फिर मुझे बताईएगा कमेंट करके बताईएगा कि आपको यह कैसा लगा आप यह पैक जरू यूज कीजिए इसमें सिर्फ दो ही चीज़े लगनी है और छोटी सी चीज़े यह तो घर पर आपको अबिलेबल होई जाएगी चावल का आटा अगर आपके पास ना हो तो आप इस थोड़ा सा चावल लेके मिक्सी पीस लीजे और वह फाइन पेस्ट कीजिए यह बना लीजेगा बिदर दरा भीकुल नहीं होना चाहिए अच्छा पेस्ट हूना चाहिए तकि आपको इसके पर हार्च्ट साह cure कोई डेमिज ना हो जाए इसलिए इसको बहुति ऑच्छा होना चाहिए बुक्ल शाइए रिल्एнев बन जाहा यह बंगा मुझ्ज लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दवाईएगा जुकि नोटिफिकेशन बेल आपके पास पहुच जाएगी और पूर न्यू वीडियो अप्लोड मिलेगा आपको वहाँ पर और अगर ऐसी रेमेडी आप देखना चाहते हैं तो प्लीज मेरा सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और लाइक जरूर करके बताएगा कि आपको मेरे यह कैसे लग रहा है मेरे डेमेडी मेरे टिप्स अगर आपको कैसे लगे तो मेरे साथ जोड़े रहिए और मैं अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आऊंगी चली कि अनुड़े कि अथैंगा झेंगाता तक पूली कि आपको कि वीडें़ क्ताइब चह दो बताइबू करेंगाता था किप्से लगे हैंगे लोगे कि आपको कि एंपको कि फीडिले च cared रो स्बड़े हैंगाएंगा मैं दॉगगही कि इėंशन च्टे तो दॉगपे अनुग